दोस्तों नमस्कार, physics hindi यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं लाया हूं अध्याय एक, संबंध तथा फलन से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कक्षा बारहवीं के लिए ये एनसीईआरटी की बुक से हैं और अध्याय एक के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का मैं वीडियो बना चुका हूं। अब मैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लाया हूं, चलिए देखें। पहला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि पूर्णांकों के समुच्चय Z में R A B such that संख्या दो ए माइनस बी को विभाजित करती है द्वारा प्रदत्त संबंध एक तुल्यता संबंध है। तो हमें एक पूर्णांकों का समुच्चय Z दिया है, इसमें एक संबंध आर दिया है जिसमें कि ए बी टाइप के अवयव होंगे और ये किस टाइप के होंगे, जब हम ए में से बी को घटाएं तो जो संख्या प्राप्त हो वह दो से विभाजित हो। तो यह हमें बताना है कि यह एक तुल्यता संबंध है। दूसरा प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि प्रतिचित्रण f such that R to R जहां एफ एक्स बराबर है वन अपॉन एक्स और x does not equal to zero और जहां पर जो x है वह बिलोंग करता है आर में, एक की आच्छादक प्रतिचित्रण है। अर्थात एक फलन है f जो आर से आर में है और जो फलन एफ एक्स है वह है वन अपॉन एक्स, जहाँ पर जो हर x है वह ज़ीरो नहीं है और जो x है वह आर से अर्थात रियल नंबर से लिए गए हैं। हमें ये बताना है कि ये जो फलन है वह एकैकी और आच्छादक है। तीसरा प्रश्न है, मान लीजिए कि n belongs to N, जो n है स्मॉल वाला वह प्राकृत संख्या से लिया गया है के लिए एक एफ एन है, एक फलन है n plus one upon two, यदि n विषम है, यदि n का मान विषम लेते हैं तो हमें n plus one upon two लेना और n by two यदि n का मान सम लेते हैं तब हमें n by two लेना है एफ एन का मान। तो द्वारा परिभाषित फलन f जो कि n से n में परिभाषित है, बताइए कि क्या फलन f एकैकी आच्छादक है। तो हमें बताना है कि जो फलन f है वह एकैकी और आच्छादक है या नहीं। जो फलन परिभाषित है n plus one upon two, ये कब लिया जाएगा, जब हम n का मान विषम अर्थात एक तीन पाँच सात लेंगे, और n by two कब लिया जाएगा, जब हम n का मान सम अर्थात दो चार छः लेंगे। अगला क्वेश्चन है, मान लीजिए कि a जो कि r में से तीन को वास्तविक संख्याओं में से तीन को घटाने पर प्राप्त होता है और एक समुच्चय b है जो r अर्थात वास्तविक संख्याओं में से एक को घटाने से प्राप्त होता है, यानी वास्तविक संख्याओं में से तीन को अलग कर दिया जाए तो a समुच्चय a मिलता है और वास्तविक संख्याओं के समुच्चय r में से एक को हटा दिया जाए तो हमें समुच्चय बी मिलता है। एफ एक्स बराबर है x minus two upon x minus three द्वारा परिभाषित फलन, जो कि फलन एफ है ए से बी में परिभाषित है। बताइए कि क्या एफ एकैकी तथा आच्छादक है, अर्थात जो फलन एफ है जो x minus two upon x minus three द्वारा परिभाषित है, तो हमें बताना है कि यह एकैकी और आच्छादक है या नहीं। अगला प्रश्न है कि f such that one two three से ए बी सी में परिभाषित है, एफ वन बराबर है ए, एफ टू बराबर है बी, एफ थ्री बराबर है सी द्वारा प्रदत्त फलन एफ पर विचार कीजिए। तो हमें इस फलन एफ पर विचार करना है और एफ इनवर्स ज्ञात कीजिए और सिद्ध कीजिए कि एफ इनवर्स का इनवर्स बराबर एफ। तो हमें ये क्यों फलन दिया एफ जो वन टू थ्री से ए बी सी पे परिभाषित है और एफ वन का मान ए है, एफ टू का मान बी है, एफ थ्री का मान सी है, तो हमें इस पर विचार करना है और हमें एफ इनवर्स ज्ञात करना है। और एफ इनवर्स ज्ञात करने के बाद हमें एफ इनवर्स का इनवर्स भी निकालना है और यह एफ के बराबर हमें सिद्ध करना है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, यदि f such that R to R g such that R to R फलन क्रमशः एफ एक्स बराबर हमें दिया कॉस एक्स, जी एक्स बराबर दिया हमें थ्री एक्स स्क्वायर द्वारा परिभाषित हैं। दो फलन है एफ और जी, ये आर से आर अर्थात वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं पर परिभाषित हैं और एफ एक्स का मान हमें कॉस एक्स और जी एक्स का मान है थ्री एक्स स्क्वायर ये दिया गया है। तो हमें जी ऑफ एफ और एफ ऑफ जी ज्ञात करना है और सिद्ध करना है कि जी ऑफ एफ और एफ ऑफ जी ये बराबर नहीं है। तो हमें ये भी बताना है कि जी ऑफ एफ और एफ ऑफ जी मान निकालने के बाद ये बराबर नहीं है। प्रश्न नंबर सात है, यदि एफ एक्स बराबर है four x plus three upon six x minus four, जहाँ पर x का मान टू अपॉन थ्री नहीं लेना है हो तो सिद्ध कीजिए कि सभी x does not equal to two upon three के लिए एफ ऑफ एफ एक्स बराबर है एक्स। एफ का प्रतिलोम क्या है? हमें एक फलन एफ एक्स दिया है जिसका मान है चार एक्स धन तीन बटे छः एक्स ऋण चार और जो x है दो बटे तीन के बराबर नहीं है, तो हमें एफ ऑफ एफ का मान निकालना है और इसका मान x के बराबर आना चाहिए, ये सिद्ध करना है। और इसके बाद जो है फलन f, इसका हमें प्रतिलोम भी ज्ञात करना है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर आठ, सिद्ध कीजिए कि f such that minus one to one से आर में परिभाषित है। एक फलन है f जो कि ऋण एक से एक के द्वारा वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर पर परिभाषित है और एफ एक्स का जो मान दिया हमें दिया x upon x plus two द्वारा प्रदत्त फलन एकैकी। हमें ये जो फलन है यह सिद्ध करना है कि एकैकी है। फिर फलन माइनस वन टू वन से परिभाषित है एफ का परिसर का प्रतिलोम फलन ज्ञात करना है और हमें इसका इनवर्स भी ज्ञात करना है, प्रतिलोम भी ज्ञात करना है।
नौवां प्रश्न है, तीन फलन, एक फलन है f जो कि n से n पर परिभाषित है, g such that n to n पर परिभाषित है तथा h जो कि n से r पर परिभाषित है, और fx का मान हमें दो एक्स दिया है, gy का मान तीन वाई धन चार दिया है और hz का मान हमें sin z दिया है, जहाँ पर x, y और जो z है वह n अर्थात प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय n से लिए जा रहे हैं। तब हमें सिद्ध करना है कि h of g of f बराबर होता है h of g of f, ये हमें सिद्ध करना है। प्रश्न नंबर दस, यदि एफ एक्स बराबर है हमारा एक्स स्क्वायर और जी एक्स बराबर है एक्स धन तीन, जहाँ पर x वास्तविक संख्याओं के समुच्चय r से लिया जा रहा है, तब g of f x, f of g x और एफ ऑफ जी टू का मान ज्ञात करना है। ये हमारे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि कक्षा बारहवीं के लिए अध्याय एक से लिए गए थे और यह एमपी बोर्ड की परीक्षा सत्र 2020-21 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं।